HELLO STUDENTS, तो आ चुके हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर, 4.3 एक्सरसाइज क्वेश्चन नंबर 2। क्या कह रहा है आपको, देखो find the values of k, k का वैल्यू निकालना है आपको from the following quadratic equation है, so they are two equal root. तो इसने पहले से गिवन दिया आपको कंडीशन कि यहाँ पर जो रूट्स हैं वो इक्वल रूट्स हैं। तो आपको पता है जैसे कि यहाँ पे अगर मैं ए कहूँ कितना है 2 है, बी कहूँ तो कितना है के है, और सी कहूँ तो कितना है 3। अब मैं आपसे ये कह रहा हूँ यहाँ पर it is given that here two equal roots. अब आपको पता है इक्वल रूट्स की कंडीशन क्या होती है, जिसमें d इक्वल्स टू 0 होता है। अब d का मतलब क्या है, b square minus four a c zero हो गया। अब b का वैल्यू पुट करो आप, k का स्क्वायर माइनस फोर, ए का वैल्यू 2, k का वैल्यू 3 इक्वल्स टू 0। कितना हो गया ये k square minus four to ज़ा एट, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर इक्वल्स टू 0। अब आप थोड़ा ध्यान देना इस स्टेप के बाद आपको यहाँ फॉर्मूला क्रिएट करना है a square minus b square का, लेकिन यहाँ पे इसके ऐसे स्क्वायर की फॉर्म में डालना है इसको कि जहाँ पे a square minus b square बन जाए। अब कैसे करेंगे देखो, 2 से किया तो 12, 2 से किया तो 6, 2 से किया तो 3, और ये 3 वन ज़ा सेवन। इसमें जो सेम पेयर बन रहे हो ना उसको तो एक बार लिख लो, जो पेयर नहीं बन रहे हैं उसको रूट में डाल के होल स्क्वायर लगा दो। अब इसका होल स्क्वायर खोलोगे ना, टू टू ज़ा फोर और 6 का रूट कितना होता है 6। देखो 24 आ रहा है कि हाँ, तो मैं क्या इसकी जगह ये लिख सकता हूँ क्या, k square minus two root six का होल स्क्वायर इक्वल्स टू 0। अब इससे होगा क्या, a square minus b square का फॉर्मूला पड़ा है, a plus b a minus b, वो लगाओ यहाँ पे, k square minus two root six का होल स्क्वायर इक्वल्स टू 0, यानी k plus two root six और k minus two root six equals to 0। अब एक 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 इक्वल रखो इनको, एक बार इसको मैं 0 के इक्वल रखूंगा तो k का वैल्यू कितना आ जाएगा, माइनस टू रूट सिक्स आ जाएगा। फिर एक बार इसको मैं 0 के इक्वल रखूंगा तो ये उधर जाएगा तो टू रूट सिक्स हो गया। अब बताओ समझ में आया क्या? तो ये आपने यहाँ देखा यहाँ पर कि k की मेरे पास 2 वैल्यूज आ चुकी है। Therefore value of k are क्या आ गई है आपके पास, इन दोनों को एक साथ लिखना चाहूं तो plus minus two root six लिख सकता हूं क्या? हाँ सर लिख सकते हैं। ये हो गया इसका आंसर। ठीक है, सेकंड वाले पार्ट पर आओ आप। ठीक है, इसको थोड़ा पहले सॉल्व करना पड़ेगा। पहले के एक्स को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो के एक्स का, फिर के एक्स को 2 से करेंगे तो माइनस का two k x equals to zero. ठीक है सर, ए का वैल्यू कितना आया सर के, बी का वैल्यू कितना आया माइनस टू के, और सी का वैल्यू कितना आया 6। ठीक है, अब ध्यान से सुनना, यहाँ पर इसने गिवन क्या कंडीशन है आपको, 2, एक सेकेंड, Two equal roots condition आपको गिवन है। इसका मतलब क्या हो गया, अगर टू इक्वल रूट्स की कंडीशन गिवन है तो मैं कह सकता हूँ डी इक्वल्स टू क्या कह सकता हूँ, जीरो। इसका मतलब b square minus four a c equals to zero हुआ, ठीक है सर। बी का मतलब क्या है, माइनस का टू के का whole square minus four a का मतलब के, सी का मतलब सिक्स इक्वल्स टू जीरो। आगे सॉल्व करो, माइनस टू के स्क्वायर यानी कि माइनस का स्क्वायर प्लस होगा, टू का स्क्वायर फोर होगा और k square minus four six twenty four k equals to zero. अब आपको यहाँ क्या करना है, कॉमन लेना है। अब देखो फोर के स्क्वायर माइनस ट्वेंटी फोर के, अगर मैं इसमें से फोर के निकाल दूं तो यहाँ फोर के में से केवल के बचेगा। तो यहाँ ट्वेंटी फोर में से आपने फोर निकाल दिया, यानी ट्वेंटी फोर का मल्टीपल देखोगे तो फोर सिक्स ट्वेंटी फोर होता है, फोर निकल गया, के निकल गया तो केवल सिक्स बचा क्या? हाँ सर। इन दोनों को सेपरेटली जीरो के इक्वल करो, के का वैल्यू कितना आ गया सर, जीरो हो गया, फोर नीचे चला गया। तो यहाँ पर भी इसको जीरो के इक्वल करा तो के का वैल्यू कितना आ गया, सिक्स आपके आपके। अब we have two values of k that is that are equivalent, that are zero and six. But if we put k equals to zero in our given condition, given equation, अब आप देखो अगर मैं यहाँ पे k की जगह जीरो पुट कर दूं तो ये पूरा जीरो हो जाएगा, सिक्स इक्वल्स टू जीरो हो जाएगा, बताओ स्टेटमेंट ही फॉल्स हो गया। तो यहाँ पे अगर मैं जीरो पुट कर दूं, put k equals to zero in our given equation, statement is false, मतलब आपकी Quadratic Equation खत्म हो जाएगी एक तरीके से। So the value of k is only k equals to six, केवल एक ही वैल्यू होगी। अब बताओ समझ में आया क्या? तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड का सेकंड पार्ट कंप्लीट हो चुका है। क्लियर है? ओके।